दोस्तो एक इंसान इंडिया में रहे के हर महीने 35,000 डॉलर की एंडिंग करता है जो आप देख सकते हो जो कि दोस्तो हमारे इंडियन करेंसी में 29,000,000 रुपए होते हैं अब छोड़ो 29,000,000 को छोड़ देते हैं इसका बहुत कम कर लेते हैं 5 गुना 6 गुना कम कर लो मतलब दोस्तो कम से कम 5,000,000 की एंडिंग तो ये भाई करता ही करता है अब मैंने यहाँ पर एंडिंग कम क्यों किया वो भी बताऊंगा अगर ये नॉर्मल लॉंग वीडियो पे काम करते तो शायद ये 29,000 से ज्यादा की एंडिंग करते लेकिन दोस्तो ये भाई जो है long वीडियो भी बनाते हैं और short वीडियो भी बनाते हैं तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एंडिंग को कम कर क्याब को बोला है अडि इसका मतलब ये नहीं है कि वो short वीडियो बनाते हैं तो short में views आएगा लॉंग में views नहीं आएगा जी नहीं उनके जैसे short video में views आते हैं आप देखके shock हो जाओगे के same to same उसी type का views उनके long video में भी आते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लिए चैनल इंडिया का ही है मैंने आपको ये proof दिखा दिया अब दोस्तों back करते हैं इनके channel पर आते हैं ऐसे दोस्तों इनके long video में views आ रहा है अगर आप यहाँ पर most popular करोगे तो एक long video दोस्तों इनका highest 5.6 million views तक गया था वही 1.3 million 4,3,000,000 ऐसे views भी normal है अब दोस्तों एक बार आपको short दिखा देता हो इनहीं के channel का तो देखे यहाँ पर यह जो short है यह उन्होंने just कुछी time पहले upload किया है इसलिए यहाँ पर 1200 views आपको दिखा रहा है अगर मैं इसको pause करके इसका description आपको दिखा हूँ देख तो इनके shots में फिरसे एक बार जा आना होगा तो बाकी video में आप views देखे एक लाग 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 से post अंख जाता ही जाता है अगर यहाँ पर most popular करू तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर 179,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, मतलब दोश्तो 100 million से जयादा कितने views हैं कितने video में views हैं आप देख सकते हो मतलब दोश्तो अगर ऐसे videos आप 1 पना लो जिसमें 100 million से जयादा views है तो आप उससे 10 channel monetize कर सकते हो क्योंकि एक channel monetize करने के लिए 10 million views ही लगते हैं अब दोस्तों अगर इनके वीडियो शिक्षिन में ले जाओं and आपको दिखाओं एक और चीजी है पर नोटिस करने लाइक ये है तो यहाँ पर देख सकते हो इनका जो लास्ट वीडियो है वो 95 के व्यूज है एक साल पहले अपलोड किया गया यानिक दोस्तों एक साल से ये स एक लाग डेल लाग वियूज इनके आते हैं फिर भी शायद कुछ अच्छा सोचते होंगे या फिर उनका कोई और प्लैन है जिसकी वज़य से वो शौट में ज्यादा काम करते हैं अब आप यहाँ पर यह भी सोच सकते हो कि ऐसा भी तो हो सकता है कि इनका चैनल मोनेटाइ सो यहाँ पर मोनेटाइजिजन के रिलिटेड कोई प्रॉबलम नहीं है और यह फिर भी लॉंग में काम करते हैं शौट में ज्यादा काम करते हैं तो यह भी मैंने आपको एक्स्प्लेइन कर दिया अब दूस्तों इनके चैनल पर वापस चलते हैं इनके चैनल पर जो वीड सिखा दूँगा क्योंकि यह हर वीडियो में अलग-अलग भी फिक्स करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं जैसे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह क्या कर रहा है यहाँ पर देखी मैं आपको एक्जम्पल देकर समझा देता हूं कि यहाँ प वो सिर्फ की फ्रेम से यहां पर animation को जो है वो किया है ठीक है आप इस वीडियो को प्ले करोगे तो आप देख सकते हो कि यहां पर अगर मैं थोड़ा सा यहां पर इधर करता हूं तो देखिए यहां पर इस train को नोने रोका और उसके बाद इस cow को नोने उठाया और उठा के च करके सिखाओ तो वो मैं आपको सिखा दूँगा no attention YouTube पर free में available करा दूँगा free में सिखा दूँगा ठीक है वैसे मेरे editing course है जिस पर भी मैंने बहुत सारी VFX आपको दिखाने का सोचा है तो वो course अभी आने वारा तो जाके join कर सकते हो वैसे दूस्तों मेरे editing course आ रहा है जो अ सीखने को मिलेगा यह सब कुछ दोस्तों आप सीख सकते हो मेरे course को join करके ठीक है तो वैसे back to the topic अभी इस चनल का editing है वो सीखते है तो देखिए यहां पर आप किसी भी वीडियो को play करें यहां पर sound सोड़ा सा मैं कम कर लेता हूं तो यहां पर देखिए आपको just वैसे यह य यहां पर जो है इस तरह की चीजे आपको लग रहा होगा कि भाई बहुत मुश्किल है लेकिन नहीं बहुत आसान है यह वाला वीडियो देखिए आप अगर देखोगे तो लगए यह कैसे हो सकता है इतना मुश्किल वीडियो लेकिन दोस्तों यह बिलकुल भी मुश्किल नहीं है यह जो वीडियो यह बहुत ईजी है बहुत ही आसान है यह आप अपने मुबाइल फोन से बना सकता हूँ चलो यह ही वाला आपको सिखाता हो करना तो देखिए यहां पर सबसे पहले आपको जो भी स्टेप्स हैं जो भी चीजे यह पर हो रहा है वैसे आपको कर लेना है अब मैंने खुद का रेकॉर्ड तो किया नहीं है तो मैं जेस्ट पिक्सब यह पिक्सल से कुछ भी डाउनलोड करके आपको दिखा रहा हूं तो देखे मुझे एक डैंस का वीडियो मिला मैंने एक्टिल मैं डैंस सर्च किया और यहाँ पर यह वीडियो मिला जो के एकदम फ्री टो यूज है तो मैं इसी को डाउनलोड करता हूं इसी को डाउनलोड करके मैं आपको सिखा रहा हूं देखे मैंने वीडियो को डाउनलोड किया है अब editing simple kindmaster से करूँगा यहाँ पर आपको kindmaster में आ जाना है and create new पे click करना है and जैसे ही मैं यहाँ पर create new पे click करूँगा मेरे सामने कुछ options है जैसे यह अगर आप short बनाओगे तो दूसरे वाले में 9 is to 16 आप वो select करोगे अगर long बनाओगे तो यह जो 16 is to 9 है आप वो select करोगे अब दूसरे मैं यहाँ पर create करता हूँ तो चीक है यहाँ पर यह जो pair इनका move हो रहा है आप इसको भी कर सकते हो जो हाथ move हो रहा है आप इसको भी कर सकते हो पर दिखने कि कौन कौन से जैसे अगर सर इहां पर देखी इधर आ रहा है तो मैं इहां पर चाहूं तो एक और animation एड़ कर सकता हूं तो मैं इहां पर दोस्तों capture and save फिर से कर लेता हूं और यहां पर आपको जो भी portion है for example अगर आप चाहते हो कि यहां पर हाथ इनका set हो जाए हाथ कहीं से उड़के आए तो यहां पर आप सिर्फ से एक बार capture and save कर लोगे तो फिलाल दिखाने के लिए तीन enough है तो इन तीन चीजों को यह जो तीनों मैंने photos capture करी हैं इनका अब background मुझे remove करना है जिसके लिए मैं जाओंगा remove.bg में यह है remove.bg का website simple आप यहां पर आओगे upload image करोगे and image को upload कर दोगे देखिए मैंने image को upload कर दिया अब इसका जो background है वो remove होके आ गया मैं simple यहां पर download कर लूँगा download करने के बाद जो दूसरा वाला image है मैं उसका भी यहां पर background को change कर लूँगा यह remove कर लूँगा तो मैंने तीनों images की background है वो remove करके download कर लिया है अब हमें एक application की जोड़ोत पड़ेगी जिसका नाम है background eraser यह वाला app है यह इसका नाम है simple play store में जाकर search करोगे मिल जाएगा इसके बाद यहां पर load of photo है आपको इस पर click करना है इसके बाद यहां पर image है वो मैंने ले लिया है अपने gallery से यहां पर दिखिए मुझे अपने इसके जो हाथ है वो set करना है तो मैं यहां पर इसका जो इस यहां पर इस तरह से delete करता जाओंगा थोड़ा easily यहां पर हो जाएगा बतलब बहुत ज़्यादा tricky task नहीं है सिर्फ थोड़ा time लेके करना तो यहां पर यह दिखिए यह हो गया अब इसको simple done करेंगे and done करके gallery में save करेंगे यह save कर लिया अब back करेंगे दूसरा वाला image तो यह जो नीचे का portion है यह अभी से cut कर देते हैं कि हमें इनकी जरूरत नहीं पड़ेगी हम सिर्फ sir का लेंगे तो यहां पर इसका size फिर से बढ़ा करते हैं and बाकी जो भी चीज़े हैं उन सब को remove करके सिर्फ sir का ले लेंगे यह देखिए sir को इस तरह सा मैंने cut कर लिया जब done करेंगे done करके save कर लेंगे तो यह दोनों ही आपको भी करके दिखाता हूं चीक है तो इन दोनों को आप कैसे करोगे वो देख लीजिए आपको यह पूरा का पूरा पूरा प्रोसेस है वो समझ में आ जाएगा तो देखिए यहां पर आपको ध्यान रखना है आपको याद रखना है कि अपने कौन-कौन सी जगा से वो screenshot लिया था तो सबसे पहले हम यहां पर layer में जाएंगे and layer में जाके हम उन दो जो images जो हमने remove करी उन दोनों को यहां पर import करेंगे चले दोनों को एक-एक करके मैंने import कर लिया अब जैसे मुझे आप यहां पर जो sir देख र लेते हैं and इसको अब मैं थोड़ा सा यहां पर zoom करके इसके साथ match कर लूँगा कि यह ठीक तरह से आ जाए तो देखिए पहले यहां पर इसको थोड़ा और छोटा करना होगा and यह देखिए यह हो गया match अब चाहो तो आप इसको और फोड़ा सा छोटा कर सकते हो and फिर यहा सर आ चुका है यहां पर यह रहा देखिए पर्फेक्ट फीट हो गया अब हम क्या करेंगे अब यहां पर इसको हम animation एड़ करेंगे तो यहां पर सबसे पहले देखिए इसके बाद इसका तो काम नहीं है तो हम इसको अब यहां पर छोटा कर लेंगे इतना दूर तक रख ले अब अगर मैं इसको play करूँ तो आप देखिए यहां पर कैसा होगा यह देखिए यहां पर सर आया ठीक इसी तरह से आपको हाथ को भी करना है यह देखिए यह वाला portion था जहां पर मैंने हाथ का screenshot लिया था तो सबसे पहले इसको हम बढ़ा करेंगे and बढ़ा करके हाथ के सा इसात match करेंगे इस्फिर से एक बढ़ कीफ्रेम में जाएंगे and कीफ्रेम में जाकर इसको plus कर लेंगे अब यह यही पर रहेगा था को हम जितना चाहें उतना घूमा सकते हैं आप यह सर के साथ भी कर सकते हो ऐसा नहीं कि बहुम नहीं सकता लेकिन इसको और फॉन करने के ल जो भी आप ला सकते हैं अब इसके हाथ मूव हो रहा है तो अब देखिए यहाँ पर यह देखिए हाथ इसके fit हो गया है तो काफी अच्छा एक cool VFX आप बनाना सीख गए हो अब आप जो भी है sticker वगरा चीजे और add करके इस चीज को और fun कर सकते हो ऊपर chill कवे उढ़ रहे हैं तो इस तरह से आपको वह चीज़ा फाइंड करना है वीडियो को और ज्यादा engaging बनाना है एंटर्टेनिंग बनाना है जैसे वह भाई बनाते हैं यह जो चीज़े मैंने यहाँ पर एक stock footage से किया है यह चीज़े आप मत करो आप खुद का यूज करो क्योंकि मेरे पास तो भी जिस तरह कभी VFX आपको सीखना है वो मुझे बताना है कि यह वाला जो वीडियो है उस वीडियो का title लिख देना है या कुछ भी मतलब मुझे समझ आ जाए कि आप इस वीडियो के बारे बात कर रहो तो वो वीडियो मैं खुद के ऊपर खुद वो चीज़ करके आपको देखोगे जैसे वो अगर मैदान में खेल रहे है ऐसा वैसे कर रहे है तो वो सब चीज़े जब मैं करूंगा तो वहाँ पर और ज्यादा time invest होगा बाहर जाओंगा और वो सब चीज़े करूंगा तो यहाँ पर time बहुत ज़दा लगने वाला है और महनत बहुत ज़दा होन वाल आए तो अगर इस वीडियो में अच्छा रिस्पॉंस आया अगर आपने शेयर किया अगर आपने लाइक किया सब्सक्राइब किया सो कुल मिलाकर अगर वीडियो अच्छे आए तो भाई महनत आगे और जारी देहागा ऐसे वीडियो आपको और बनाना सिखाऊंगा जैसा भी आप कमेंट करोगे इतने सारे वीडियो में से जो भी वीडियो आप ढूंड के लाओगे मैं उसी वीडियो का बनाना सिखा दूंगा अगर इस वीडियो में रिस्पॉंस अच्छा आया इस वीडियो में इतना ही आप से मिलते हैं अगली वीडियो में